नमस्ते बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा पाँच के हिंदी पाठ्य पुस्तक के अध्याय तीन, खिलौने वाला। इसके लेखक, लेखिका हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान हिंदी की सुप्रसिद्ध कवित्री और लेखिका थीं। उनके दो कविता संग्रह तथा तीन कथा संग्रह प्रकाशित हुए, पर उनकी प्रसिद्ध झांसी की रानी के कारण है। तो झांसी के रानी कविता के लेख, लेखिका भी सुभद्रा कुमारी चौहान है। इनका जन्म 16 अगस्त 1904 को प्रयागराज में हुआ था। इनकी मृत्यु 15 फरवरी 1948 सिवनी में हुआ था। इनके पालन पोषक दिलीप चौहान थे। ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान के साथ इनका विवाह हुआ था 1919 में। इनकी पुस्तकें बिखरे मोती और ज़्यादा। इनके बच्चों का नाम सुधा चौहान, अशोक चौहान, विजय चौहान, ममता चौहान आदि था। अब हम लोग कविता पढ़ते हैं। वह देखो माँ, आज खिलौने वाला फिर से आया है। एक बच्चा बालक अपनी माँ से कहता है कि माँ देखो आज फिर खिलौने वाला आया है। कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है, अर्थात अनेक प्रकार के खिलौने, सुंदर सुंदर खिलौने लेकर के आया है। हरा हरा तोता पिंजरे में, गेंद एक पैसे वाली। कहता है कि तोता, हरे हरे तोता जो है वो पिंजरे में है, एक पैसे की एक गेंद है, छोटी सी मोटर गाड़ी है सर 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 चलने वाली। एक छोटर छोटी सी मोटर गाड़ी भी है जो सर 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 करके चलती है। सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी भर देने से भक भक करती चलती वाली चलने वाली रेल। कहते हैं, बालक कहता है कि कई तरह के सुंदर खेल खेलने वाले हैं, चाबी भर देने से ट्रेन चल, चलने वाली ट्रेन भी है, गुड़िया भी है बहुत भली सी, पहने कानों में बाली। कहती है कि एक सुंदर गुड़िया भी है जो कानों में बाली पहनी हुई है। छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली। कहते हैं छोटा सा टी सेट अर्थात चाय पीने वाली सामग्री भी है और छोटा छोटे छोटे लोटा और थाली भी है। छोटे छोटे धनुष बाण हैं, हैं छोटी छोटी तलवार। कहते हैं कि छोटी छोटी धनुष बाण भी हैं और छोटी छोटी तलवार भी है। नए खिलौने ले लो भैया, ज़ोर ज़ोर वह रहा पुकार। वह ज़ोर ज़ोर से पुकार रहा है कि खिलौना ले लो भैया। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी। मचल मचल सरला कहती है, माँ से लेने को साड़ी। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी ले ली है और मचल मचल कर यानी कूद कूद कर सरला कहती है माँ से कि साड़ी ले लो। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। कभी कभी दे जाता है अम्मा तुम तो ला कर के, तुमने तो ला कर के मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौना लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। अब वह बालक कहता है कि तुमने मुझे चार पैसे दे दिए, अब कौन खिलौना मैं लेता हूँ, इस पर तुम भी मन में विचार करो। तुम सोचोगी मैं ले लूँगा तोता बिल्ली मोटर रेल। कहता है बालक कहता है कि तुम सोचो कि मैं ले लूँगा तोता मोटर बिल्ली रेल, पर माँ यह मैं कभी न लूँगा। फिर कहता है कि माँ यह मैं कभी नहीं लूँगा, ये तो बच्चों के खेल। मैं तलवार खरीदूंगा माँ, या मैं लूँगा तीर कमान। फिर बालक कहता है कि मैं तो या तो तीर कमान लूँगा या फिर तलवार। जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान। कहता है कि मैं किसी असुर को वन में जा, जंगल में जा कर के राम के समान उसे मारूंगा। तपसी यज्ञ करेंगे, असुरों को मैं मार भगाऊंगा। कहते हैं कि तपसी लोग यज्ञ करेंगे और मैं असुरों को मार के भगाऊंगा। यूं ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊंगा। इसी तरह कुछ दिन मैं करूंगा तो मैं भगवान श्री रामचंद्र बन जाऊंगा। यहीं रहूंगा कौशल्या, मैं तुमको यही बनाऊंगा, अर्थात तुमको कौशल्या बनाऊंगा। तुम कह दोगी वन जाने को हंसते हंसते जाऊंगा। कहता है कि अगर तुम कह दो तो मैं वन को हंसते हंसते चला जाऊंगा, पर माँ बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा। फिर कहता है कि माँ, बालक चिंतित हो उठता है और कहता है कि माँ मैं तुम्हारे बिना वन में कैसे रह पाऊंगा। दिन भर घूमूंगा जंगल में, लौट कहाँ पर आऊँगा। मैं तो दिन भर जंगल में घूमूंगा, पर मैं लौट कर कहाँ आऊँगा।
किससे लूँगा पैसे, रूठूँगा तो कौन मना लेगा। अगर मैं किससे पैसे, जंगल में रहने मैं किससे पैसे लूँगा, अगर मैं रूठ जाता हूँ तो माँ मुझे कौन मना लेगा, कौन मनाएगा मुझे। कौन प्यार से बिठा गेंद में मनचाही चीज़ें देगा। कौन मुझे, जब मैं रूठ जाऊँगा तो कौन मुझे गोद में बिठा कर मनचाही चीज़ें, यानी जो मेरी इच्छा होती है वो चीज़ें मुझे ला करके देगा। तो ये कविता थे। अब हम लोग एक दो बार आप इसे पढ़ेंगे, खुद से स्वाध्याय करेंगे। अब प्रश्न अभ्यास देखते हैं। पहला प्रश्न है कि तुम्हें किसी न किसी बात पर रूठने के मौके तो मिलते ही होंगे। अगर इसका क है, अगर तुम किस तरह की बातों पर रूठती हो, तो इसका आंसर है, जब मुझे अपनी मनपसंद वस्तुएं नहीं मिलती है तब मैं रूठ जाती हूँ। ख में है, माँ के अलावा घर में कौन कौन है जो तुम्हें मनाते हैं। तो माँ के अलावा घर के सभी सदस्य जैसे दादा दादी, बड़े भाई बहन आदि मुझे मनाते हैं। क्वेश्चन टू है, प्रश्न संख्या दो, हम ऐसे कई त्यौहार मनाते हैं जो बुराई पर अच्छाई की जीत पर बल देते हैं। ऐसे त्योहारों के बारे में, उनसे जुड़ी कहानियों के बारे में पता करके कक्षा में सुनाना है। तो यहाँ दशहरा और होली के बारे में लिखा हुआ है, जिसे आप पढ़ करके खुद से लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या तीन, तुमने रामलीला के जरिए या फिर किसी कहानी के जरिए रामचंद्र के बारे में जा, जाना समझा होगा, कौन सी बातें अच्छी लगी? तो हमें रामचंद्र जी की बातें अच्छी लगी। पहला कि रामचंद्र आज्ञाकारी पुत्र थे, दूसरा वे धर्म के मार्ग पर चलने वाले थे, तीसरा बड़ों का आदर करते थे, चौथा सत्य के मार्ग पे चलते थे, पांचवा वचन के पक्के थे, छठा सच्चे मित्र थे, सातवां वीर और साहसी थे। अब नीचे प्रश्न है, प्रश्न संख्या चार कि खिलौने वाला साड़ी नहीं बेचता, खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता? इसका आंसर है, पंक्तियों को छांट छांट कर लिखना है। ख में है, खिलौने वाला बच्चों को खिलौने लेने के लिए आवाज़ें लगा रहा था, तो नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह पुकार रहा था। ग में है, मुझे कौन सा खिलौना लेना चाहिए, उसने माँ की सलाह चाहिए। तो कौन खिलौना लेता मैं, तुम भी मन में करो विचार। वो अपने मन माँ से कहता है कि माँ तुम भी अपने मन में विचार करो कि मैं कौन सा खिलौना लूँ। घ नंबर है, माँ के बिना कौन मनाएगा और कौन गोद में बिठाएगा। तो कौन वह अपने माँ से कहता है कि रूठ जाने पे कौन मुझे गोद में बिठाएगा और कौन मुझे मनचाही चीज़ देगा। तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मनचाही चीज़ें देगा।
अगला प्रश्न है, मूंगफली ले लो मूंगफली, गरम कटारी टाइम पास मूंगफली। तुमने फेरी वाले को ऐसी आवाज़ लगाते हुए ज़रूर सुना होगा। तुम्हारे गली मोहल्ले में ऐसे कौन से फेरी वाले आते हैं और वे किस ढंग से आवाज़ लगाते हैं, उसका अभिनय करके दिखाओ। तो इसमें लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ेंगे और इस प्रश्न का उत्तर अब छात्र स्वयं करने का प्रयत्न करेंगे। अब इधर एक प्रश्न है कि तुम यहाँ लिखे खिलौने में से किसे लेना पसंद करोगी और क्यों? दूसरा है ख नंबर में, तुम अपने साथियों के साथ कौन कौन से खेल खेलती हो? तो क का आंसर है कि मैं गुड़िया लेना पसंद करूँगी, मेरे पास पहले से ये सारे खिलौने हैं। बाकी इसमें जो खिलौने के नाम दिए हुए हैं पहले से हैं। एक गुड़िया नहीं थी इसलिए मैं गुड़िया लूँगी, उसे सजाऊँगी और उसके साथ खेलूँगी। ख में है, ख का उत्तर है कि मैं अपने साथियों के साथ क्रिकेट, लूडो, पाला, व्यापार, पकड़म पकड़ाई इत्यादि खेल खेलती हूँ। इस दोनों प्रश्न का उत्तर स्वयं विद्यार्थी खुद से समझकर भी कर सकते हैं। तो इस पाठ, इस कविता को पढ़ेंगे, समझेंगे और इनके प्रश्न अभ्यास को लिखने का प्रयत्न करेंगे। धन्यवाद।